नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करने वाले हैं भारत के Project 18 Class Destroyer और साथ में इनका कंपैरिजन करेंगे हम चाइना के जो Type 055 क्लास के जी जो डिस्ट्रॉयर होने वाले हैं उनके बीच। और दोस्तों ये वीडियो खास तौर पर जो पुष्पा राठौर जी है और साथ में जो जिनके नाम के आगे जुमवर्ल्ड दी मोस्टर लिखा हुआ है, इनके कहने पर ये वीडियो मैं खास तौर पर बना रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों अपनी वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको ऐसे ही डिफेंस से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहे। अगर आपका कोई क्वेश्चन है या आप टॉपिक है जिस पर आप वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिए, मैं उसके ऊपर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा और साथ में आपका जो क्वेश्चन है उसका भी आंसर आपको मिलेगा। तो चलिए दोस्तों दोनों के बारे में जानते हैं। तो देखिए दोस्तों Project 18 वर्सेस जो टाइप 005, माफ कीजिएगा 055 क्लास के जो डिस्ट्रॉयर हैं, इनमें कौन सा डिस्ट्रॉयर ज़्यादा लीथल, एडवांस और बेहतरीन रडार से लैस होगा। जबकि दोस्तों आप सबको पता है कि जितने भी दुनिया में चाइनीज़ वेपन्स हैं वे लगभग स्क्रैप किए जा रहे हैं, जितने भी देश चाइनीज़ वेपन्स को यूज़ करते थे, क्योंकि उनकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो ऐसे में वे अपनी सेना के लिए जो जोखिम है उसे नहीं बढ़ा सकते हैं। तो वे जो ड्रोन्स है, वेसल्स है, या तो उनमें बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी कमियाँ दिखाई दे रही हैं, या फिर जो ड्रोन्स या फाइटर जेट है वे क्रैश हो रहे हैं, साथ में और भी बहुत सारे बड़े-बड़े इश्यूज उनमें देखने को मिल रहे हैं। और दोस्तों क्योंकि चीन संख्या बल पर ज़्यादा ध्यान दे रहा है, वो क्वालिटी पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो ऐसे में वे जो वेपन्स हैं उन्हें बस लार्ज स्केल पर मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, उन्हें क्वालिटी से कोई मतलब नहीं है। तो देखिए दोस्तों Project 18 क्लास के जो बिल्डर है यानी कि मंझगांव डॉक लिमिटेड, तो देखिए दोस्तों ये इन्हें बनाएंगे और साथ में इसे इंडियन नेवी ऑपरेट करेगी। और इसे जो visakhapatnam के जो डिस्ट्रॉयर हैं उन्होंने बहुत अच्छे रिजल्ट भारत को दिया है, तो उनके आधार पर इन्हें एक तरह से बनाया जा रहा है। और ऐसे भारत अपनी नौसेना में कम से कम 6 जो डिस्ट्रॉयर हैं इसे शामिल करेगा। और इसके ऊपर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो भी बनाई थी, आप उसे भी जाकर देख सकते हैं। और इनकी जो कॉस्ट है वो 9 बिलियन यूएस डॉलर होने वाली है, क्योंकि बहुत ज़्यादा लीथल वेपन ये जो visakhapatnam क्लास के डिस्ट्रॉयर हैं उनसे होने वाले हैं। और दोस्तों साथ में ये नेक्स्ट जनरेशन के जो स्टेल्थ गाइडेड डिस्ट्रॉयर होने वाले हैं और इनका डिस्प्लेसमेंट 13,000 से 14,000 टन के बीच रहने वाला है। और इतने भारी भरकम नेवल एसेट्स की जो स्पीड है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है इनकी वेट की वजह से, लेकिन इसकी जो स्पीड है वो 56 किलोमीटर पर आवर रहने वाली है। और क्रू की बात करें तो अपने साथ 500 क्रू को ले जा सकता है, जिनमें 100 ऑफिसर्स हैं और साथ में 400 नेवल सेलर्स होंगे। तो दोस्तों वहीं पर हम बात करें चाइना के जो Type 055 क्लास के जो डिस्ट्रॉयर होने वाले हैं इनके बारे में, तो देखिए दोस्तों इन्हें जो सैनजिगदो जो शिनयान शिपयार्ड है वो इसे बनाएगी। हालांकि मेरे से नाम अच्छा से नहीं बोला गया, आप स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं। और दोस्तों साथ में Dalian ship building industry corporation भी इसे बनाएगी। और दोस्तों इसे जो पीपल लिबरेशन आर्मी जो नेवी है वो इसे इस्तेमाल करेगी। और इसे जो चाइना के Type 052 डी क्लास के जो डिस्ट्रॉयर है उनके बेस पर इसे बनाया जा रहा है। और साथ में इसकी जो कॉस्ट है वो है 6 बिलियन युआन, जो डॉलर की मैं यहाँ पर बात नहीं कर रहा हूँ, जो चाइना के युआन है उनकी मैं बात कर रहा हूँ।
और दोस्तों चाइना ने प्लान किया है कि वे आठ ऐसे डिस्ट्रॉयर अपनी नौसेना में शामिल करेंगे जिनमें से उनके पास एक एक्टिव है। और दोस्तों ऐसे में एक डिस्ट्रॉयर एक्टिव होने के कारण जो इसके बारे में इंफॉर्मेशन है वो थोड़ी सी ज़्यादा अवेलेबल है, तो इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, एक स्टेल्थ गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर होने वाला है जिसका डिस्प्लेसमेंट 12000 से 13000 टन से होने वाला है फुल लोडेड होने के बाद। ये जो भारत का Project 18 क्लास के डिस्ट्रॉयर है उनसे थोड़ा सा कम है। साथ में इसकी लेंथ 180 मीटर और बीम 20 मीटर और, और साथ में इसकी जो स्पीड है वो छप्पन किलोमीटर पर आवर रहने वाली है। तो चलिए दोस्तों, अब दोनों जो डिस्ट्रॉयर हैं इनके वेपन्स और सेंसर और रडार्स के बारे में हम जान लेते हैं और ये कौन से एयरक्राफ्ट को अपने साथ कैरी कर सकते हैं यानी कि हेलीकॉप्टर्स को, उनके बारे में भी हम जान लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं भारत के Project 18 Class Destroyer के बारे में। तो इसकी जो सेंसर है इसमें स्टार बैंड ए ऐसा मल्टीफंक्शनल रडार लगेगा जो कि किसी भी स्थिति में इस डिस्ट्रॉयर के ऊपर एक अच्छा कॉम्बिनेशन बनकर भारत के लिए उभरेगा। और दोस्तों साथ में इसमें थेल्स का आपको पता है कि फ्रांस थेल्स की कंपनी है और ये कितने बेहतरीन रडार बनाती है ये सब भी आपको पता है। और ये L W zero eight D band के जो एयर सर्च जो रडार है वे इसमें लगेंगे, यानी कि किसी भी यू सी ए वी या एयरक्राफ्ट को ये बड़ी आसानी से जो है ट्रैक कर सकेगा। और बी ई एल का इसमें एच यू एम एस से एन जी जो है सिस्टम लगेगा। और दोस्तों वेपन्स की बात करें तो देखिए दोस्तों, जो भारत का Project 18 क्लास का डिस्ट्रॉयर है इसमें 84 V L S Barak eight system लगेगा जो कि एक एयर डिफेंस सिस्टम होने वाला है जो कि किसी भी एयरक्राफ्ट और यू सी ए वी को बड़ी आसानी से मारकर गिराने में सक्षम होगा। दोस्तों इसमें जो इसका सबसे खतरनाक वेपन होगा वो होगा 24 ब्रह्मोस 2। आपको पता है कि ब्रह्मोस 2 एक हाइपरसोनिक मिसाइल होने वाली है, तो ऐसे में हाइपरसोनिक हथियारों को एक डिस्ट्रॉयर से रोकना चाइना के बस की बात नहीं है। और इसमें ए के सिक्स थर्टी जो सी I W S system है वो भी लग सकता है और ये अपने साथ सी किंग या फिर एच ए एल का जो ध्रुव हेलीकॉप्टर है उसे अपने साथ कैरी कर सकता है। तो दोस्तों इसकी रेंज भी मैं आपको बता देता हूँ, जो visakhapatnam क्लास के जो डिस्ट्रॉयर हैं उनकी रेंज जो है वो 7400 किलोमीटर है, जबकि Project 18 क्लास के डिस्ट्रॉयर उनसे लगभग दोगुने फायर पावर के साथ आएंगे, तो इनकी रेंज 10,000 किलोमीटर तक एक तरह से आंकी जा सकती है। तो दोस्तों वहीं पर हम बात करें चाइना के जो डिस्ट्रॉयर हैं Type 055 क्लास के, तो उनके वेपन्स और सेंसर सिस्टम के बारे में बात करें तो देखिए दोस्तों इसमें टाइप 346B जो C S band X band radar इसमें लगेगा और साथ में आर्मामेंट के तौर यानी वेपन्स की बात करें तो इसमें एक, एक गन के साथ इसमें जो P G eleven C I W S system है वो भी होगा। साथ में इसमें एयर डिफेंस सिस्टम के लिए H Q ten short range जो surface to air missile defence system है वो भी लगेगा। और दोस्तों जिसमें 24 सेल लॉन्चर्स होते हैं और H H Q nine SAM system भी इसमें लगेगा। और एच क्यू नाइन जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बना रखी है, तो आप उसे भी जाकर देख सकते हैं। और साथ में दोस्तों इसमें Y G eighteen anti ship cruise missile लगेगी, साथ में C J ten land attack missile भी इसमें लगाई जा सकती है और दो सेट जो टॉर्पीडो ट्यूब्स है वे भी इसमें आ सकते हैं। और दोस्तों ये एक मामले में जो भारत का जो Project 18 Class Destroyer है उनसे थोड़ा सा आगे निकल जाता है। हालांकि वेपन्स के मामले में अगर आप बात करें तो भारत की जो 24 हाइपरसोनिक ब्रह्मोस होंगी वे इसे बड़ी आसानी से काउंटर कर सकते हैं और और भी इसमें वेपन्स लगाए जाएंगे। लेकिन ये एक मामले में जो भारत का डिस्ट्रॉयर है उससे थोड़ा आगे निकल जाता है। उसमें ये जो एयरक्राफ्ट है तो उसमें ये अपने अपने साथ दो हेलीकॉप्टर्स को कैरी कर सकता है, जिसमें दो इसमें हार्बिन जेड नाइन और साथ में जेड एटीन हेलीकॉप्टर आ सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो डिस्ट्रॉयर होते हैं उनके लिए हेलीकॉप्टर एक तरह की जो सप्लाई चैन को मेंटेन रखने के लिए होते हैं। हालांकि जो दूसरे शिप्स हैं उनका भी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन उनकी बजाय एक हेलीकॉप्टर दूसरे मिशन को भी अंजाम दे सकता है। तो देखिए दोस्तों, इस वीडियो में जो Project 18 क्लास के डिस्ट्रॉयर हैं वे चाइना के डिस्ट्रॉयर से आगे तो हैं और साथ में भी क्वालिटी में उनसे बहुत ज़्यादा आगे है। लेकिन जो प्रोजेक्ट जो चाइना का Type 055 क्लास के डिस्ट्रॉयर हैं ये एक तरह से वेपन्स में एक तरह आगे निकल जाते हैं। लेकिन इन सब वेपन्स को काउंटर करने के लिए भारत अपने जो Project 18 क्लास के डिस्ट्रॉयर हैं इनके ऊपर 24 हाइपरसोनिक ब्रह्मोस को लगाने वाला है। और दोस्तों इनको काउंटर करना चीन के बस की बात अभी तो नहीं है। और साथ में जो डिस्ट्रॉयर है उसके ऊपर ऐसा एयर डिफेंस सिस्टम एक तरह से पॉसिबल भी नहीं है आज की तारीख में, क्योंकि लैंड बेस्ड पर आपको पता है कि आपके पास बहुत सारी जगह होती है जिसपे आप अलग अलग तरह के जो इक्विपमेंट्स हैं उनको लगा सकते हैं। लेकिन एक डिस्ट्रॉयर या नेवल एसेट्स पर एक लिमिटेड जगह होती है, तो इनके ऊपर इतने सारे वेपन्स को इंस्टॉल करना पॉसिबल नहीं हो पाता है और साथ में इनको पावर भी चाहिए होती है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों कल के लिए मैं माफ़ी चाहता हूं और साथ में आज सुबह भी मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाया था, तो दोस्तों उसके लिए माफ़ी चाहता हूं। दोस्तों इतने सारे कमेंट्स के ऊपर वीडियो बनाना पॉसिबल भी नहीं हो पाता है, तो उसके लिए भी मैं माफ़ी चाहता हूँ। अगर दोस्तों आप भी किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।